वेलकम तो आइपन इस्टूड दियुट्स भीतों किस भेले से होंगे। सुर्ची साथ जो आपके लिए कोर्स लेकर आए वह बेसिक केंप्यूटर से रिलेटिड है। और बेसिक इंप्टर इस वकार ऐसे बच्चे जो अभी मैट्रिक कर रहे हैं मैट्रिक अभी जा रहे हैं और वहाब आप चाहते हैं कि यह जो समर कैम्स होते हैं तीन मिने की च्छोटिया सा बच्छे हमारे को स्किल्स हासे कल दे ताकि आने वाले वक्त में अगर वह उनिवर्स्टी एकॉलोजी तो वहाब उनको कुछ प्राब्लम ना है कंप्यूटर से रिलेटिड सीखने में क्यों देखें हार एक आगे खौईश होती है कि वह आईटी की फील्ड में जाए ग्राजवेशन में जाए तो आईटी रखें लेकिन बेसिक होंगी चीज़े तो उसे काफ़ी चीज़ें इसी लगती हैं फिर जॉब्स आप सरकारी जफ्टर में जाएं प्राइब सेक्टर में जा इस वीडियो के अंदर मैं बुटस की इस कोस की डियॉरेशन और कौन-कौन से कौन्स के इसकौन से अजय हूं पर आप मेट्रिक पास है इंटरिक हैं इंटरमेडियर कोई भी है इसकी करने की या तो कई पबंधी है ना कोई एज्ट लिमेट है ना कोई एज्यूकेशन बैं कल फर्म में जाते हैं हैं य हमको सब कहते हैं कि य सिक आपको सबसे पहले पूछ पूरा पूरा अपकर दूंगा तो उनको और क्या चाहिए उनको ऐसे ही लोग स्किल्स वाले चाहिए जो यह काम कर सके हैं प्लस आप ओनलाइन अर्निंग भी हासिद कर सकते हैं क्योंकि आज कल बहुत जादा ओनलाइन जॉब्स हैं और फ्रीलांसिंग की जॉब्स हैं जो के घर बैठे वे लेडी बच्चियां हमारी बच्चे हमारे कमा सकते हैं घर में बैठे अगर उनको अच्छी स्किल्स अच्छा कर्प्यूटर चिलाना आता है प्लस हम लोग इसके अंदर जब डूरेशन है वह दो मीने का कोर्स है ठीक है एक से दो मीने हम लोग प्रॉपर तरीके से इसकी ट्रेनिंग करते हैं ऑनलाइ हम प्रेटिकल करवाते हैं और फिजिकल में हम प्रेटिकल करवाते हैं इस कोई हम कोई थ्योरी नहीं बढ़ाते हैं थ्रू आउड हम लोग फ्रम जीरो से लेकर एंड तक हम आपको प्रेटिकल सारा सेशन करवाते हैं इसके अंदर हम लोग आपको MS Word complete सिखाते हैं MS PowerPoint आपको आपको इस crimes आपको और से रिलेटेट और वी साुफ्ट आपको टैपिंग और एंग्लिश पाको बीगारती सांद करना का चांट करना तो वह कर सकते हैं